शिक्षार्थियों, आज के व्याख्यान में आप सभी का स्वागत है। आज का यह व्याख्यान बीए शिक्षा शास्त्र के प्रथम सेमेस्टर का प्रश्न पत्र, जिसका कोड UGED 101 है, प्रश्न पत्र शिक्षा के सिद्धांत यानी Principles of Education है। इस प्रश्न पत्र का खंड दो जो अधिगम का मनोविज्ञान है, इसी प्रश्न पत्र के इसी खंड के इकाई छः जो पाठ्यक्रम का विकास है, इस पर आधारित है। आज के इस व्याख्यान में हम पाठ्यक्रम के विकास पर विस्तार से चर्चा करेंगे। इसके पूर्व के व्याख्यान में हम लोगों ने अध्ययन किया था कि पाठ्यक्रम क्या है। पाठ्यक्रम के अर्थ पर विस्तार से चर्चा किया गया था, जिसके अंतर्गत हमने यह देखा था कि शिक्षा के पूर्व नियोजित उद्देश्य होते हैं। इन्हीं पूर्व नियोजित उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए हमें कुछ पाठ्य विषयों का अध्ययन करना पड़ता है। पाठ्य विषयों के अध्ययन के अलावा हमें अन्य गतिविधियों को भी संचालित करना पड़ता है एवं अनेक गतिविधियों में प्रशिक्षित होना पड़ता है। इन्हीं शिक्षा के पूर्व नियोजित उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए जिन पाठ्य विषयों का अध्ययन करना पड़ता है, जिन क्रियाओं को करना पड़ता है तथा जिन क्रियाओं में प्रशिक्षण प्राप्त करना होता है, इन्हीं सबको हम पाठ्यक्रम कहते हैं। इसके अलावा हमने यह भी जानने का प्रयास किया था, हमने यह भी देखा था कि पाठ्यक्रम केवल कक्षागत क्रियाओं तक ही सीमित नहीं है, वरन कक्षा से बाहर खेल के मैदान में, पुस्तकालय में तथा प्रयोगशाला में विद्यार्थियों के द्वारा लिए जाने वाले अनुभव को भी इसमें सम्मिलित किया जाता है। अब हम पाठ्यक्रम के विकास की प्रक्रिया क्या है, इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। शिक्षार्थियों, जो पाठ्यक्रम का विकास है यह एक जटिल प्रक्रिया है, यह एक कठिन प्रक्रिया है जो अनेक चरण से होते हुए गुजरता है। पाठ्यक्रम के अंतर्गत अनेक अनुभवों एवं अनेक क्रियाओं को सम्मिलित किया जाता है। इन्हीं क्रियाओं एवं अनुभवों के आधार पर हम विद्यार्थियों के व्यवहार में एक विशेष परिवर्तन लाने का प्रयास करते हैं। हम जानते हैं शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया है तथा छात्र भी एक सामाजिक प्राणी है।
इन्हीं सामाजिक उद्देश्यों एवं छात्रों की शैक्षिक उद्देश्यों को पूरा करने के लिए पाठ्यक्रम की रचना की जाती है तथा पाठ्यक्रम का निर्माण करने के लिए अनेक सोपानों एवं अनेक चरणों का अनुपालन किया जाता है। पाठ्यक्रम निर्माण के लिए हम जिन सोपानों एवं चरणों का अनुपालन करते हैं वे इस प्रकार हैं, जिसमें से एक है शैक्षिक आवश्यकताओं का अनुमान लगाना, शैक्षिक उद्देश्यों को निर्धारित करना, विषय वस्तुओं का चयन एवं संगठन करना, शैक्षिक अनुभवों एवं अधिगम अनुभवों का चयन एवं संगठन करना और लास्ट में है मूल्यांकन करना। अब हम क्रम से इन्हीं पदों को, इन्हीं चरणों को विस्तार से वर्णन करेंगे और हम यह जानने का प्रयास करेंगे कि कैसे हम शैक्षिक आवश्यकताओं को पहचानते हैं, कैसे हम शैक्षिक उद्देश्यों को निर्धारित करते हैं और कैसे विषय वस्तुओं का हम संगठन करते हैं, उनका चयन करते हैं और कैसे शैक्षिक अनुभवों को हम पाठ्यक्रम निर्माण में सम्मिलित करते हैं तथा अंत में उस पाठ्यक्रम का मूल्यांकन हम कैसे करते हैं। पाठ्यक्रम निर्माण के लिए जब हम आवश्यकताओं की पहचान करना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें यह ध्यान देना होगा कि पाठ्यक्रम शिक्षार्थी के लिए है, ना कि शिक्षार्थी पाठ्यक्रम के लिए। इसका अर्थ यह हुआ कि हमें पाठ्यक्रम के आवश्यकता के अनुसार विद्यार्थियों को नहीं तैयार करना होता है, बल्कि विद्यार्थियों की, शिक्षार्थियों की आवश्यकता के अनुसार पाठ्यक्रम तैयार करना होता है और समाज के व्यक्ति के आवश्यकता के अनुरूप तैयार पाठ्यक्रम ही एक उत्तम पाठ्यक्रम हो सकता है। इसके लिए व्यक्ति की आवश्यकताओं का अनुमान लगाना अति आवश्यक हो जाता है। सबसे पहले हम व्यक्तियों की आवश्यकताओं यानी शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं का अनुमान लगाते हैं, जिसके आधार पर पाठ्यक्रम निर्माण की प्रक्रिया शुरू करते हैं। शिक्षार्थियों की आवश्यकता का पता लगाने की दो विधियां हैं, जिसमें से एक है सर्वेक्षण विधि और दूसरा है उपलब्ध आंकड़ों के विश्लेषण के आधार पर। सर्वेक्षण विधि से जब हम सूचनाओं को एकत्रित करते हैं तो इस स्रोत को प्राथमिक स्रोत यानी प्राइमरी सोर्स कहते हैं और जो हमारे पास पहले से आंकड़े उपलब्ध हैं, अगर हम उनके विश्लेषण के आधार पर आंकड़ों का पता लगाते हैं यानी आवश्यकता का पता लगाते हैं तो उस स्रोत को द्वितीयक स्रोत यानी सेकेंडरी सोर्स कहते हैं। यद्यप सेकेंडरी सोर्स यानी द्वितीयक स्रोत प्राथमिक स्रोत से लिए गए आंकड़ों को भी कहा जा सकता है, क्योंकि जो द्वितीयक स्रोत हैं वो कभी न कभी किसी के लिए प्राथमिक स्रोत रहे होंगे।
प्राथमिक स्रोत के अंतर्गत यानी सर्वेक्षण के अंतर्गत जब हम आंकड़ों को इकट्ठा करते हैं तो या तो अवलोकन के आधार पर करते हैं या साक्षात्कार के आधार पर करते हैं या प्रश्नावली के आधार पर करते हैं। यदि हमें किसी क्षेत्र विशेष के प्राकृतिक संसाधन के विषय में जानना है, प्राकृतिक संसाधनों का उचित पूर्वक दोहन किस प्रकार किया जाए, इस आवश्यकता का पता लगाना है तथा क्षेत्र विशेष की विशेषता के विषय में आकलन करना है, पता लगाना है, तो हमें उस क्षेत्र विशेष का भ्रमण करना पड़ेगा, उसका अवलोकन करना पड़ेगा, उसका ऑब्जर्वेशन करना पड़ेगा। और अगर हम देश प्रदेश में युवाओं की आवश्यकता के विषय में जानकारी हासिल करना चाहते हैं, युवाओं की आवश्यकताओं को जानना चाहते हैं, तो इसके लिए हमें साक्षात्कार विधि का प्रयोग करना होगा। आज हम देख रहे हैं हमारे देश में, हमारे प्रदेश में अनेक बेरोजगार युवा हैं। अशिक्षित तो अशिक्षित, शिक्षित बेरोजगार युवा हैं। इस बात की आवश्यकता है कि शिक्षित होने के बावजूद भी हमारे देश के युवा बेरोजगार हैं। उन्हें किस प्रकार के प्रशिक्षण की ज़रूरत है, कैसे पाठ्यक्रम की ज़रूरत है, जिस पाठ्यक्रम को अध्ययन करने के उपरांत, पढ़ने के उपरांत वे अपने आप को किसी रोजगार में लगा सकें, स्वरोजगार में लगा सकें तथा अपने आप को बेरोजगारी के दंश से बचा सकें। तो इस प्रकार से जब हम युवाओं से, छात्रों से, व्यक्तियों से व्यक्तिगत संपर्क करके उनका साक्षात्कार करते हैं, उसके आधार पर जो सूचनाएं हमको मिलती हैं वह प्राथमिक सूचनाएं कही जाती हैं और जब हम उनका साक्षात्कार करते हैं तो यह साक्षात्कार विधि कही जाती है। और जब हम युवाओं से व्यक्तिगत रूप से संपर्क नहीं कर पाते हैं तो हम प्रश्नावली के माध्यम से सूचनाएं एकत्रित करते हैं। प्रश्नावली के माध्यम से एक साथ अनेक लोगों से सूचनाएं एकत्रित की जा सकती हैं। यद्यप अगर हम उनसे संपर्क नहीं कर सकते तो डाक के माध्यम से भी प्रश्नावली भेजकर उनसे सूचनाएं हम एकत्रित कर सकते हैं। इस तरह से हमने देखा कि किस प्रकार से सर्वेक्षण के आधार पर प्राथमिक स्रोत से हम आंकड़ों को इकट्ठा करते हैं। अब हमारे पास जो पहले से सूचनाएं हैं, जो आंकड़े हैं, उनके विश्लेषण के आधार पर भी हम आवश्यकता निर्धारित करते हैं। और जब उपलब्ध आंकड़ों के विश्लेषण के आधार पर हम सूचनाओं को इकट्ठा करते हैं, जैसा कि हमने पहले भी बताया, इसे द्वितीयक स्रोत के अंतर्गत रखा जाता है। यह सूचनाएं, यह आंकड़े हमको सरकारी एवं गैर सरकारी प्रकाशनों से मिल जाते हैं, पत्रिकाओं से मिल जाते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से मिल जाते हैं, प्रिंट मीडिया से मिल जाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया यानी कि टेलीविज़न, कंप्यूटर, ईमेल इत्यादि से यह सूचनाएं हमको प्राप्त हो जाती हैं और प्रिंट मीडिया यानी पत्रिकाएं और समाचार पत्र, दैनिक समाचार पत्रों के माध्यम से सूचनाएं मिल जाती हैं। आजकल दैनिक समाचार पत्रों में एवं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी इस तरह की सूचनाओं की भरमार रहती है।
कि हमारे देश के युवा किस तरह से बेरोजगार हैं, किस तरह से एक विशाल जनसंख्या गैर उत्पादक कार्यों में लगी हुई है। ऐसे कार्यों में है जिसकी उत्पादकता जीरो है यानी शून्य है। उन्हें किस प्रकार से उत्पादक कार्यों में लगाया जाए, इसका आकलन हम जो हमारे पास सूचनाएं पहले से उपलब्ध हैं, आंकड़े पहले से उपलब्ध हैं, उसके विश्लेषण के आधार पर हम पता करते हैं। इस प्रिंट मीडिया एवं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के साथ-साथ हमको कुछ सोशल साइट से भी इसके विषय में जानकारी मिल जाती है, जैसे व्हाट्सएप, यूट्यूब इत्यादि से भी हमें देश के जो युवा हैं उनकी आवश्यकताओं के विषय में जानकारी प्राप्त होती है। हमारे देश में शिक्षा के लिए अनेक आवश्यकताएं हैं, जैसे पर्यावरण संरक्षण के विषय में ज्ञान की आवश्यकता। अनैतिक तरीके से पर्यावरण का दोहन किया जा रहा है, जिसकी वजह से अनेकों संकट उत्पन्न हो गया है। इसके लिए हमें पर्यावरण को संरक्षित रखने के लिए जानकारी की आवश्यकता है। आपदा प्रबंधन की जानकारी की आवश्यकता, अनेकों आपदाएं आती रहती हैं, विपत्तियां आती रहती हैं, प्राकृतिक आपदाएं आती रहती हैं, उससे कैसे निपटा जाए, उनका सामना कैसे किया जाए एवं अपने जीवन को कैसे सुरक्षित रखा जाए, इसके लिए आपदा प्रबंधन के ज्ञान की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के प्रति संवेदनशीलता की आवश्यकता, स्वास्थ्य के प्रति जानकारी की आवश्यकता, कैसे हम अच्छे स्वास्थ्य को रख सकें, कैसे हम इस महामारी में अपने आप को सुरक्षित रख सकें, कैसे इस संकट की घड़ी में हम अपने आप को, अपने परिवार को सुरक्षित रख सकें, इसके विषय में जानकारी की आवश्यकता है। इनके अलावा आत्मनिर्भरता की आवश्यकता, जैसे हमारे देश में आजकल यह नारा जोरों से चल रहा है, आत्मनिर्भर भारत। भारत हमारा आत्मनिर्भर कब बनेगा? जब हमारे देश के युवा आत्मनिर्भर बनेंगे, हमारा प्रदेश आत्मनिर्भर बनेगा, तब हमारा देश आत्मनिर्भर बनेगा। और इसके लिए है उपयुक्त और उचित पाठ्यक्रम की आवश्यकता, स्वरोजगार परक शिक्षा की आवश्यकता। आज जो युवा पीढ़ी शिक्षित होते हुए भी बेरोजगार है, उसको सही दिशा की आवश्यकता है। सभी लोग सरकारी नौकरी की चाह रखते हैं, परंतु सरकारी क्षेत्र में इतनी संभावनाएं नहीं हैं। इसके लिए लोगों को स्वरोजगार के लिए तैयार करना जरूरी है। उनके मन में स्वरोजगार के प्रति सम्मान की भावना विकसित करना जरूरी है। यह तभी संभव होगा जब हम इस आवश्यकता के लिए पाठ्यक्रम की रचना करेंगे। और कंप्यूटर शिक्षा की आवश्यकता, आज कंप्यूटर का उपयोग हर जगह हो रहा है। कंप्यूटर के बिना ऐसा लगता है कोई भी काम संभव है नहीं। हर व्यक्ति अपने जेब में एक छोटा कंप्यूटर मोबाइल के रूप में लेकर चल रहा है।
मोबाइल भी एक छोटा कंप्यूटर ही है, जिससे ऐसा कोई काम नहीं है जो आप नहीं कर सकते, चाहे शेयर मार्केट का बिजनेस हो, चाहे आप बैंकिंग के सारे कामकाज हों, लोगों से बातचीत करना है, आप अपने ऑफिस के डॉक्यूमेंट तैयार करना चाहते हैं, सब कुछ एक एंड्रॉयड फ़ोन की सहायता से हो जा रहा है। इसलिए आज युवाओं को, युवा पीढ़ी को, व्यक्तियों को, प्रदेश को, देश को कंप्यूटर शिक्षा की आवश्यकता है और इसके लिए हमें एक पाठ्यक्रम का निर्माण करना होगा। पाठ्यक्रम निर्माण का दूसरा चरण है शैक्षिक उद्देश्यों का निर्धारण करना। शिक्षा तथा पाठ्यक्रम का उद्देश्य एक ही होना चाहिए और शिक्षा के उद्देश्य को निर्धारित करने के लिए अनेक स्रोतों की सहायता मिलती है, या यूँ कह सकते हैं अनेक स्रोतों की सहायता से हम शिक्षा के उद्देश्य निर्धारित कर सकते हैं। शिक्षा के उद्देश्य निर्धारित करने के जो स्रोत हैं वे हैं परिस्थितियों का विश्लेषण, शिक्षा का आधार, विकास की अवस्थाएं तथा उद्देश्यों का वर्गीकरण। परिस्थितियों का विश्लेषण यानी कि कुछ ऐसे आंतरिक एवं बाह्य कारक होते हैं जो शैक्षिक परिस्थितियों को प्रभावित करते हैं। शैक्षिक परिस्थितियों को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं वे हैं सामाजिक कारक, बौद्धिक कारक, आर्थिक कारक, धार्मिक कारक, समाज में लोगों का व्यवहार, समाज के लोगों की संस्कृतियाँ, यहाँ तक कि उनकी जाति आधारित, धर्म आधारित विचार, व्यक्तियों का व्यक्तियों के साथ संबंध, छात्रों का उनके अभिभावकों के साथ संबंध, ये सभी ऐसे आंतरिक एवं बाह्य कारक हैं जो शैक्षिक परिस्थितियों को प्रभावित करते हैं। इनके आधार पर, समाज के आधार पर, समाज की आवश्यकता के आधार पर, संस्कृति के आधार पर हम उद्देश्यों का निर्धारण कर पाते हैं, जिसके आधार पर एक उपयुक्त पाठ्यक्रम का निर्माण करने में हमें सहायता मिलती है। अब अगर हम शैक्षिक आधार की बात करें तो अनेक ऐसे आधार हैं जिनके आधार पर पाठ्यक्रम का निर्माण किया जाता है, जिसमें एक है दार्शनिक आधार, नेक्स्ट है मनोवैज्ञानिक आधार, नेक्स्ट है वैज्ञानिक आधार, सामाजिक आधार, आर्थिक आधार इत्यादि। इनके आधार पर हम पाठ्यक्रम का निर्माण करते हैं। अगर हम दार्शनिक आधार की बात करें तो पाठ्यक्रम व्यक्तियों की जीवन दर्शन से प्रभावित होता है, इसलिए पाठ्यक्रम का निर्माण व्यक्तियों के जीवन दर्शन के आधार पर किया जाना चाहिए। जिसका जैसा विचार होगा उसका वैसा दर्शन होगा और वह अपने विचार के अनुरूप पाठ्यक्रम के निर्माण करने की बात करेगा।
यानी वह अपनी विचारधारा, अपनी दर्शन के अनुरूप पाठ्यक्रम का उद्देश्य निर्धारित करता है। और इस प्रकार से जब हम लोगों की विचारधाराओं के आधार पर पाठ्यक्रम का उद्देश्य निर्धारित करते हैं तो हम पाठ्यक्रम निर्माण के जो दार्शनिक आधार है उसको पूरा करते हैं। मनोवैज्ञानिक आधार, मनोविज्ञान के विकास के पहले जो शिक्षा व्यवस्था थी उसमें शिक्षार्थियों को कम महत्व दिया जाता था, जबकि पाठ्यक्रम को अधिक महत्व दिया जाता था। जैसा अभी हमने शुरू में कहा कि पाठ्यक्रम व्यक्ति के लिए है, शिक्षार्थी के लिए है, ना कि शिक्षार्थी पाठ्यक्रम के लिए है। पाठ्यक्रम निर्माण करने के लिए विद्यार्थियों के, शिक्षार्थियों की आवश्यकता को ध्यान में रखना पड़ेगा, उनकी क्षमता को ध्यान में रखना पड़ेगा, उनकी रुचि को ध्यान में रखना पड़ेगा, तभी उत्तम पाठ्यक्रम कहलाएगा। तो इस प्रकार से मनोविज्ञान के विकास के उपरांत हमें विद्यार्थियों को अधिक महत्व देने का अवसर मिला है। हमारे अंदर ऐसी समझ विकसित हुई है कि हम विद्यार्थियों को अधिक महत्व दें, लोगों को अधिक महत्व दें। और जब लोगों को महत्व दिया जाता है, शिक्षार्थियों को महत्व दिया जाता है, शिक्षार्थियों की आवश्यकता को महत्व दिया जाता है, उनकी रुचि को महत्व दिया जाता है और उनकी क्षमता को महत्व दिया जाता है, तो उनके आधार पर जब हम पाठ्यक्रम का निर्माण करते हैं तो यह एक उत्तम प्रकार के पाठ्यक्रम निर्माण की बात हो सकती है। वैज्ञानिक आधार की अगर हम बात करें, आज इस विज्ञान के युग में हम बिना किसी परीक्षण के कुछ भी स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं होते हैं। तो पाठ्यक्रम में वैज्ञानिकता का अर्थ यह होगा, पाठ्यक्रम में वैज्ञानिक आधार का अर्थ यह होगा कि जो भी विषय वस्तु उसमें रखे जाएं उसको कभी भी हम एक निश्चित आधार पर परीक्षण कर सकें और उसके सत्यता की जांच कर सकें। अगर हम सामाजिक आधार की बात करें तो पाठ्यक्रम सामाजिक संरचना, सामाजिक संस्कृति, समाज के रहन सहन के आधार पर प्रभावित होती है। इसलिए सामाजिक संरचना एवं सामाजिक संस्कृति को ध्यान में रखते हुए पाठ्यक्रम की रचना की जानी चाहिए और इन्हीं सामाजिक सांस्कृतिक विचारधाराओं के आधार पर पाठ्यक्रम का उद्देश्य भी निर्धारित किया जाना चाहिए। अगर हम आर्थिक आधार की बात करें तो हम देखते हैं कि हमारा पाठ्यक्रम अर्थव्यवस्था से भी प्रभावित होता है। जिस देश की अर्थव्यवस्था अच्छी होगी उस देश की अर्थव्यवस्था पर तकनीकी एवं प्रशासनिक विशेषता का प्रभाव दिखाई देता है। अर्थात वहाँ का जो पाठ्यक्रम होगा वहाँ के पाठ्यक्रम में तकनीकी की विशेषता अधिक होगी एवं प्रशासनिक दक्षता अधिक दिखाई देगी। इसलिए अर्थव्यवस्था के आधार पर भी पाठ्यक्रम के उद्देश्य निर्धारित किए जाने चाहिए। अगर हम राजनीतिक आधार की बात करें तो हमारी शिक्षा व्यवस्था राजनीति से भी प्रभावित होती है, हमारा पाठ्यक्रम राजनीति से भी प्रभावित होता है। हम जानते हैं शिक्षा समवर्ती सूची के अंतर्गत है, जिसमें केंद्र एवं राज्य सरकार की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। प्रत्येक राज्य का यह उत्तरदायित्व होता है कि वह अपने प्रदेश में शिक्षा की व्यवस्था उत्तम बनाए, शिक्षा की व्यवस्था के लिए प्रयास करे और जिस देश, जिस प्रदेश की सरकार जिस प्रकार की होगी उस तरह से उसी के अनुरूप उसके शैक्षिक उद्देश्य होंगे और उसी के अनुरूप वह पाठ्यक्रम का निर्माण भी करेगा। हम जानते हैं साम्यवादी विचारधारा के देशों की तुलना में प्रजातांत्रिक विचारधारा वाले देशों के पाठ्यक्रम में अधिक लचीलापन होता है तथा अधिक व्यवहारिकता होती है। इसलिए हम कह सकते हैं कि पाठ्यक्रम का निर्माण राजनीतिक आधार को ध्यान में रखते हुए भी किया जाना चाहिए, जिससे हम अपने राज्य के शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करने में सफल हो सकते हैं। एक अन्य स्रोत शिक्षा के उद्देश्य के स्रोत के रूप में हम विकास की आवश्यकताओं को भी रखते हैं। विकास की अनेक आवश्यकताएं हैं, जिसमें शैशवावस्था, पूर्व बाल्यावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था तथा उत्तर किशोरावस्था एवं प्रौढ़ावस्था है। हर अवस्था की अपनी अलग विशेषता होती है, हर अवस्था की अपनी अलग-अलग आवश्यकता होती है और इन्हीं आवश्यकता के आधार पर, हर अवस्था के आधार पर शिक्षा के उद्देश्य निर्धारित किए जाते हैं। जैसे पूर्व प्राथमिक शिक्षा का पाठ्यक्रम पूर्व बाल्यावस्था के बच्चों के आवश्यकता एवं उनके उद्देश्य के आधार पर तैयार किया जाता है, या माध्यमिक शिक्षा का पाठ्यक्रम किशोरावस्था के छात्रों के उद्देश्य एवं उनकी आवश्यकता के अनुसार तैयार किया जाता है। इस प्रकार हम देखते हैं बाल्यावस्था, किशोरावस्था एवं प्रौढ़ावस्था के आधार पर उद्देश्य निर्धारित करके पाठ्यक्रम निर्माण की दिशा में एक सफल प्रयास कर सकते हैं। उद्देश्य के स्रोत के रूप में हम उद्देश्यों के वर्गीकरण की भी बात करते हैं। जब शिक्षक किसी कक्षा में अध्यापन कार्य के लिए जाता है तो वह कुछ उद्देश्य निर्धारित करके जाता है, जिन्हें व्यवहारपरक उद्देश्य कहा जाता है। यानी कि विद्यार्थियों को पढ़ाने के बाद उनके व्यवहार में क्या-क्या परिवर्तन आएगा। यद्यपि शिक्षक पाठ्यक्रम के आधार पर ही अपने शिक्षण व्यवस्था का संचालन करता है, तो इसलिए हमारे पाठ्यक्रम में भी ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए जिसके अनुसार हम विशिष्ट उद्देश्यों यानी व्यवहारपरक उद्देश्यों को प्राप्त करने में सफल हो सकते हैं। यह हमारे व्यवहारपरक उद्देश्य यानी विशिष्ट उद्देश्य जिन्हें हम कहते हैं वो इस प्रकार हैं: ज्ञानात्मक उद्देश्य, अवबोधात्मक उद्देश्य एवं क्रियात्मक उद्देश्य। ज्ञानात्मक उद्देश्य के अंतर्गत हम विषय वस्तुओं का ज्ञान कराने का प्रयास करते हैं और यह उद्देश्य लेकर चलते हैं कि अमुक पाठ्यक्रम, अमुक विषय वस्तु पढ़ाने के बाद विद्यार्थियों में उस संप्रत्यय को जानने की क्षमता आ जाएगी, वह उस संप्रत्यय को परिभाषित कर सकेगा, वह उस संप्रत्यय को या विषय वस्तु को पहचान सकेगा। तो जब इस तरह के उद्देश्य हम निर्धारित करते हैं उसे ज्ञानात्मक उद्देश्य कहते हैं। और व्यवहार परक उद्देश्य में दूसरा उद्देश्य है अवबोधात्मक उद्देश्य, यानी कि जो विषय वस्तु है उसके प्रति विद्यार्थियों के अंदर समझ विकसित करना। जब विद्यार्थी के अंदर समझ विकसित हो जाएगी तो उसके अंदर उससे संबंधित अन्य विषय वस्तुओं को भी जनरलाइज या सामान्यीकरण की क्षमता आ जाएगी। इसलिए पाठ्यक्रम में इस तरह के पाठ्य विषयों, विषय वस्तुओं का भी समावेश होना चाहिए जिससे विद्यार्थियों के अंदर समझ विकसित हो सके। और तीसरा उद्देश्य है क्रियात्मक उद्देश्य। क्रियात्मक उद्देश्य का अर्थ यह है सीखे गए ज्ञान का भविष्य में प्रयोग करना। जब हम विद्यार्थी को इस लायक बना देते हैं, उसके व्यवहार में इस तरह से परिवर्तन ला देते हैं कि जो वह ज्ञान प्राप्त कर चुका है, जिसका उसे अवबोध हो चुका है, उसका अपने भावी जीवन में, आगे के जीवन में उपयोग करते हुए अपना सही तरीके से जीवन यापन कर सके। इस तरह से हमने देखा कि पाठ्यक्रम निर्माण के लिए किस तरह से हम आवश्यकताओं की पहचान करते हैं और किस तरह से उद्देश्यों का निर्धारण करते हैं। अब हम बात करते हैं पाठ्यक्रम निर्माण के लिए विषय वस्तु का चयन एवं उनका संगठन करना। विषय वस्तुओं के चयन करने के लिए अनेक मानदंड हैं, जिन मानदंडों की सहायता से हम अच्छी तरह से विषय वस्तुओं का चयन कर सकते हैं, जिसमें से एक है आत्मनिर्भरता। आत्मनिर्भरता यानी विषय वस्तु अपने आप में पूर्ण हो, हर विषय वस्तु अपने आप में स्वतंत्र हो। उस विषय वस्तु के लिए चाहे वह शिक्षक हो चाहे वह शिक्षार्थी हो, उसको अतिरिक्त संदर्भ की आवश्यकता ना पड़े। नेक्स्ट मानदंड है महत्व। जो भी विषय वस्तु हो उसका समाज के लिए, विद्यार्थी के लिए, देश प्रदेश के लिए महत्व हो, यानी उसके अध्ययन के उपरांत विद्यार्थी या शिक्षार्थी समाज में अपना महत्वपूर्ण योगदान दे सके, ऐसे विषय वस्तुओं का चयन किया जाना चाहिए। और एक मानदंड है वैधता।
वैधता यानी जो भी विषय वस्तु उस पाठ्यक्रम में समाहित किए गए हैं वह पूरी तरह से वैलिड हो, वैध हो। और ये वैध तब होगा जब वह स्पष्ट होगा, उसके अर्थ स्पष्ट होंगे, उसमें कहीं कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा, कहीं कोई भ्रामकता नहीं होगी, कहीं कोई अशुद्धियाँ नहीं होगी। तो इस तरह से हमें ध्यान रखना है कि विषय वस्तु ऐसा चयनित करना है जिसमें भ्रामकता ना हो और जिसमें अशुद्धियाँ ना हो, तभी वह पाठ्यक्रम का विषय वस्तु वैध या वैलिड माना जाएगा। नेक्स्ट मानदंड है रुचि। जब छात्रों की रुचि के आधार पर विषय वस्तु का चयन किया जाता है, अगर छात्रों के रुचि के आधार पर विषय वस्तु का चयन नहीं किया जाएगा, छात्र पाठ्यक्रम में रुचि नहीं लेगा तो वह पाठ्यक्रम हमारा अनुपयुक्त हो जाएगा। नेक्स्ट मानदंड है उपयोगिता। जो पाठ्यवस्तु है, जो विषय वस्तु है, उसका चयन इस प्रकार से किया जाना चाहिए कि उसकी उपयोगिता हो, भविष्य में उसकी उपयोगिता हो। वह उपयोगिता शिक्षार्थी के लिए हो, समाज के लिए हो, देश के लिए हो, ताकि विद्यार्थी उस विषय वस्तु के अध्ययन के उपरांत समाज में अपना एक महत्वपूर्ण योगदान दे सके, अपने आप को उत्पादक कार्यों में लगा सके, जिससे देश एवं राष्ट्र का उन्नति हो सके। और एक मानदंड है बोधगम्यता या सरलता। पाठ्यक्रम में सरलता हो। पाठ्यक्रम इस प्रकार से चयन किया जाए जो विद्यार्थियों के विकास की अवस्थाओं के आधार पर हो। जब वह विकास की अवस्थाओं के आधार पर होगा तो निश्चित तौर पर वह उनके उद्देश्यों के आधार पर होगा और उनके लिए वह महत्वपूर्ण होगा तथा उनके आवश्यकता एवं उनकी क्षमता के अनुसार पाठ्यक्रम को रखा जाएगा, बनाया जाएगा, जिससे उन्हें पढ़ने में आसानी होगी, सरलता होगी। और जब विद्यार्थी को पढ़े हुए विषय वस्तु से पृष्ठपोषण मिलता है, कभी-कभी खुद से पृष्ठपोषण मिलता है, जब विद्यार्थी किसी विषय वस्तु को आसानी से समझ जाता है तो सेल्फ मोटिवेशन उसको प्राप्त होता है, स्वतः पृष्ठपोषण प्राप्त होता है और वह अगले विषय वस्तु को अध्ययन करने के लिए, पढ़ने के लिए स्वतः ही तैयार हो जाता है। इसलिए पाठ्यवस्तु का चयन इस प्रकार से होना चाहिए जो विद्यार्थियों के लिए सरल हो। विषय वस्तुओं के संगठन में जिन बातों को ध्यान रखना है वह है क्रमबद्धता, निरंतरता और एकीकरण। क्रमबद्धता यानी विषय वस्तु का संगठन क्रमबद्ध होना चाहिए। इसके लिए हम अनेक शिक्षण सूत्रों का अनुपालन करते हैं। शिक्षण सूत्रों का अनुपालन करते हुए जब पाठ्य वस्तुओं, विषय वस्तुओं का संगठन किया जाएगा तो वह उपयुक्त पाठ्यक्रम की रचना करने में सहायक होगा, जिसमें से एक है ज्ञात से अज्ञात की ओर, सरल से जटिल की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर तथा पूर्ण से अंश की ओर या विशिष्ट से सामान्य की ओर। ज्ञात से अज्ञात की ओर यानी कि पूर्व ज्ञान को भविष्य ज्ञान के साथ जोड़ना।
जब विद्यार्थी को पूर्व अनुभव होता है, उन अनुभवों के आधार पर हम उसके नवीन ज्ञान को जोड़ने का प्रयास करते हैं, तो इसे हम कहते हैं कि ज्ञात से अज्ञात की ओर, सरल से जटिल की ओर। यानी कि सबसे पहले सरल विषय वस्तु रखे जाएं, उसके बाद उससे कठिन विषय वस्तु रखे जाएं, उसके बाद उससे भी कठिन विषय वस्तु रखे जाएं। इस तरह के विषय वस्तु का संगठन करने से विद्यार्थियों को स्वतः प्रेरणा मिलती है, क्योंकि जब शुरू में ही विषय वस्तु कठिन रख दिया जाता है, विद्यार्थी अनेकों बार प्रयास करने के उपरांत भी उस विषय वस्तु को कंठस्थ नहीं कर पाता, लर्न नहीं कर पाता, तो उसके लिए पाठ्यक्रम बोझिल हो जाता है, वो अगले विषय वस्तु को भी पढ़ने के लिए तैयार नहीं हो पाता है। इसलिए सरल से जटिल की ओर शिक्षण सूत्र का ध्यान रखते हुए पाठ्यवस्तुओं का संगठन करना उपयुक्त होता है। पूर्ण से अंश की ओर, यानी कि विषय वस्तुओं को पूर्ण रूप में पहले विद्यार्थी के समक्ष प्रस्तुत कर दिया जाए, फिर उसके एक एक अंशों का अध्ययन कराया जाए। जैसे अगर हमें कंप्यूटर का ज्ञान देना है तो विद्यार्थियों के समक्ष सबसे पहले कंप्यूटर रख दीजिए, कंप्यूटर दिखा दीजिए कि कंप्यूटर क्या होता है। इसके बाद उसके विभिन्न अंशों यानी कि कीबोर्ड, माउस, सीपीयू, यूपीएस इत्यादि के विषय में आप अध्ययन करा सकते हैं। तत्पश्चात उसके सॉफ्टवेयर के विषय में भी आप अध्ययन करा सकते हैं, बता सकते हैं। इस तरह से हम देखते हैं कि जब शिक्षण सूत्रों का अनुपालन करते हुए पाठ्यवस्तुओं का संगठन करते हैं तो वह पाठ्यक्रम उपयुक्त पाठ्यक्रम कहा जाता है। दूसरी विशेषता है निरंतरता, यानी कि विषय वस्तुओं में एक कंटिन्यूटी बनी होनी चाहिए, एक सततता बनी होनी चाहिए। यह तब संभव होगा जैसे सरल से जटिल के शिक्षण सूत्रों का अनुपालन करते हुए जब पाठ्यक्रम का संगठन किया जाएगा तो पाठ्यक्रम में एक सततता बनी रहेगी और विद्यार्थियों को, शिक्षार्थियों को अपने सीखे गए ज्ञान को अनुप्रयोग करने का अवसर भी मिलेगा और उसे स्वतः पृष्ठपोषण प्राप्त होगा और आगे के विषय वस्तुओं के अध्ययन के लिए वह स्वतः ही तैयार होगा। और नेक्स्ट विशेषता है एकीकरण। एकीकरण मतलब कि जब हम कई विषयों को एक साथ समन्वित करके पढ़ाते हैं। कुछ विषय ऐसे हैं जिनके अंतर्गत अनेक विषय समाहित रहते हैं। जैसे कक्षा 10 के पाठ्यक्रम में सामाजिक विज्ञान के रूप में एक विषय अध्ययन कराया जाता है, जिसके अंतर्गत चार विषय आते हैं: इतिहास, नागरिक शास्त्र, अर्थशास्त्र और भूगोल। इस तरह के पाठ्यक्रम का संगठन करने से जो एकीकरण की विशेषता है उसका अनुपालन संभव हो पाता है। और अगला चरण है अधिगम अनुभवों का चयन एवं संगठन करना।
शिक्षण अनुभवों का चयन एवं संगठन दो बातों पर निर्भर करता है, एक है आवश्यक क्रियाकलाप और दूसरा है शिक्षण विधियाँ। विद्यालय में अनेक क्रियाकलाप कराए जाते हैं जिसके माध्यम से शिक्षार्थियों का अध्ययन अध्यापन चलता है, जिसमें है समूह कार्य या समूह गतिविधियाँ या प्रोजेक्ट कार्य या प्रायोगिक कार्य या फिल्म दिखाना, मूवी दिखाना, प्रयोगशाला कार्य या सरस्वती यात्राएं। विषय वस्तु के आधार पर गतिविधियां निर्धारित की जाती हैं, क्योंकि सभी विषय वस्तु किसी एक ही गतिविधि के माध्यम से अध्ययन नहीं किया जा सकता है। सफल और उचित अध्ययन अध्यापन के लिए अनेक गतिविधियों को संचालित करना आवश्यक हो जाता है और यह तब संभव होगा जब विषय वस्तुओं में विभिन्नता होगी। विषय वस्तुओं की विभिन्नता के आधार पर गतिविधियों का चयन किया जाता है। कुछ विषय वस्तु ऐसे हैं जिनको समूह कार्य के माध्यम से कराया जा सकता है। कुछ विषय वस्तु ऐसे हैं जिनको प्रायोगिक कार्य के माध्यम से कराया जा सकता है। वह प्रायोगिक कार्य या प्रोजेक्ट कार्य चाहे सामूहिक हो या व्यक्तिगत हो, इन दोनों माध्यम से भी प्रोजेक्ट कार्य कराए जाते हैं। तो ये विषय वस्तुओं के जो संरचना होगी, विषय वस्तुओं की जो प्रकृति होगी, उसके आधार पर निश्चित होगा कि किस विषय वस्तु को हम प्रोजेक्ट कार्य के आधार पर अध्ययन करा सकते हैं। कुछ विषय वस्तु ऐसे हैं जिनको मूवी दिखाकर, जिनको डॉक्यूमेंट्री फिल्म दिखाकर, जैसे अगर हम दूसरे देशों की संस्कृतियों का अध्ययन कराना चाहते हैं तो मूवी के माध्यम से, डॉक्यूमेंट्री मूवी के माध्यम से इसको अध्ययन कराया जाना उचित होगा। और कुछ विषय वस्तु ऐसे होते हैं जिनको क्षेत्र भ्रमण के आधार पर अध्ययन कराया जाना उपयुक्त होता है। जैसे अगर हम किसी फैक्ट्री का अवलोकन कराना चाहते हैं, प्राकृतिक संसाधनों का अवलोकन कराना चाहते हैं, ऐतिहासिक स्थलों का भ्रमण कराना चाहते हैं, प्राचीन धरोहरों का अध्ययन कराना चाहते हैं, तो इन सब का हम क्षेत्र भ्रमण के आधार पर कर सकते हैं या म्यूजियम विजिट को के आधार पर अध्यापन करा सकते हैं। इनके अलावा शिक्षण विधियों को भी ध्यान में रखा जाता है। अनेक शिक्षण विधियों के आधार पर शिक्षण गतिविधियां संचालित की जाती हैं, जिसमें व्याख्यान है, परिचर्चा है, समूह परिचर्चा है या कार्यशाला है। जिस तरह से सभी विषय वस्तुओं के लिए सभी प्रकार की गतिविधियां संचालित नहीं की जा सकती हैं, उसी प्रकार सभी विषय वस्तुओं के लिए एक ही शिक्षण विधि के माध्यम से अध्यापन कराया जाना उचित नहीं होता है। विभिन्न विषय वस्तुओं के आधार पर अनेक शिक्षण विधियों का चयन किया जाता है, जिसके आधार पर अध्ययन कराया जाना उचित होता है। कुछ विषय वस्तु ऐसे होते हैं जिनको व्याख्यान के आधार पर स्पष्ट किया जाना उपयुक्त होता है। कुछ विषय वस्तु ऐसे होते हैं जिनको परिचर्चा करके अध्ययन कराया जाना उपयुक्त होता है और कुछ विषय वस्तु ऐसे होते हैं जिनको कार्यशाला में कार्य करा के अध्ययन कराया जाना उपयुक्त होता है। तो इस तरह से विषय वस्तुओं का संगठन इस प्रकार होना चाहिए कि विद्यालय में संचालित की जाने वाली सभी प्रकार की गतिविधियां एवं सभी प्रकार के शिक्षण विधियों को प्रयोग में लाया जा सके, जिससे शिक्षण अधिगम का वातावरण उपयुक्त बना रहे। और अंत में है पाठ्यक्रम का मूल्यांकन। पाठ्यक्रम के मूल्यांकन से यह पता चलता है कि हमारा पाठ्यक्रम उपयुक्त है या अनुपयुक्त है, छात्रों के लिए उपयोगी होगा या अनुपयोगी होगा। कुछ प्रश्न हैं जिनका उत्तर अगर सकारात्मक रूप में मिल जाए तो हम यह समझते हैं कि पाठ्यक्रम का निर्माण सही तरीके से किया गया है। जैसे निर्मित पाठ्यक्रम क्या आवश्यकता की पूर्ति कर सकता है, क्या निर्धारित किए गए शैक्षिक उद्देश्यों को प्राप्त करने में सफल है, क्या छात्रों की उपलब्धियों को बढ़ाने में सहायक है, क्या निर्मित पाठ्यक्रम से क्या छात्रों के व्यवहार में परिवर्तन आ सकता है, क्या विषय वस्तु उपयुक्त है, क्या सभी शिक्षण विधियों का ध्यान रखा गया है, क्या सभी शिक्षण गतिविधियों का ध्यान रखा गया है, क्या पाठ्यक्रम का निर्माण करने के लिए समस्त चरणों का अनुपालन किया गया है। यदि समस्त चरणों का अनुपालन किया गया है तो निश्चित रूप से वह पाठ्यक्रम एक सही पाठ्यक्रम होगा और शिक्षार्थियों के लिए उपयोगी पाठ्यक्रम होगा। इस प्रकार से हम देखते हैं ये जो प्रश्न हैं, इन प्रश्नों के अगर सकारात्मक रूप में उत्तर प्राप्त होते हैं तो हम कह सकते हैं निश्चित रूप से यह पाठ्यक्रम एक उपयोगी एवं सफल पाठ्यक्रम है। तो शिक्षार्थियों, इस तरह से आज हमने पाठ्यक्रम विकास की प्रक्रिया के विषय में विस्तार से चर्चा किया। हमें आशा है यह आपके लिए उपयोगी रहा होगा। फिर हम अगले व्याख्यान में एक नए महत्वपूर्ण विषय के साथ उपस्थित होंगे। आप सबने मेरे व्याख्यान को ध्यान से सुना। आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।